Hello friends, welcome to MS Maths. So in this video we are going to discuss about uh, a topic of optics, about diffraction. Diffraction से रिलेटेड एक टॉपिक पढ़ रहे हैं जिसमें हम बात कर रहे हैं फ्रेनल थ्योरी के बारे में। जो फ्रेनल थ्योरी है उसमें हम बात करेंगे यहाँ पे एक थ्योरी है क्या, इस थ्योरी का हम यूज क्यों करते हैं और ये किस पे बेस्ड होती है। और हम इसमें आज ये बेसिकली इसका पार्ट वन है, हम इसको चार पांच पार्ट में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आप उन सभी पार्ट को देखें कि जिससे कि आपको ये जो टॉपिक है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो आज हम इसके बेसिक इंट्रोडक्शन की बात करेंगे और यहाँ पे जो वेव फ्रंट का जो डिवीजन होता है उसके लिए जो इसकी इंटेंसिटी होती है वो हम यहाँ पे फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि फ्रेनल्स थ्योरी है क्या और इसमें ये किसको प्रूफ करती है या फिर ये किस पे बेस्ड है और उसमें कौन से जो optics की जो लॉ है वो फॉलो करता है और बेसिकली ये डिफ्रैक्शन के लिए है। तो आप एक बार हमारा जो डिफ्रैक्शन का इंट्रोडक्शन है वो भी देख लें, जिससे, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में गिवन है। तो यहाँ से अगर आप देखें कि light propagate along straight line after diffraction it propagate in straight line. Light जो होती है वो प्रोपोगेट करती है स्ट्रेट लाइन में, ऐसा हम सबको पता है। और वो डिफ्रैक्शन के बाद में की भी, यानी कि विवर्तन के बाद में भी वो उसी स्ट्रेट लाइन में प्रोपोगेट करती है जिस स्ट्रेट लाइन में पहले थी। बस उस, उसका उस कॉर्नर से थोड़ा सा बेंड हो जाता है और रहती वो स्ट्रेट लाइन ही है। सो, ये जो फ्रेनल्स थ्योरी है, Fresnel theory explain the diffraction, जो विवर्तन होता है diffraction using the Huygens theory of wavelets. जो वेवलेट्स की हाइगन्स थ्योरी है, हाइगन्स थ्योरी कहती है वेवलेट। वेवलेट का मतलब होता है कणिकाएं, इसको हम कहते हैं कणिकाएं। कणिकाएं जो होती है यानी कि कणों के रूप में जो प्रकाश का प्रोपोगेशन होता है लाइट वेव का, वो उस फॉर्म में होता है। उसको हम यहाँ पे देखते हैं कि जो कणिकाएं होती है उसके फॉर्म में, वेवलेट्स की फॉर्म में, बेसिकली ये सेकेंडरी वेवलेट्स होता है। ओके, ये जो वेवलेट्स है वो सेकेंडरी वेवलेट्स की यहाँ पे हम इसकी थ्योरी का यूज करके उसको हम देखते हैं, उसका एक्सप्लेन करते हैं। फ्रेनल एक्सप्लेन द डिफ्रैक्शन, ये डिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन कर रहा है using the Huygens theory of wavelets. According to the Huygens, ठीक है, हाइगन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं कि the light propagate in the from in the form of wave front, wave front की फॉर्म में ये प्रोपोगेट करती है। वेव फ्रंट को हम कहते हैं तरंगाग्र। ये तरंगाग्र की फॉर्म में, तरंगाग्र के रूप में संचरित होती है। लाइट जो है प्रकाश वेव तरंगाग्र के रूप में चलती है। तरंगाग्र तीन प्रकार के होते हैं, गोलीय तरंगाग्र, बेलनाकार और समतल, spherical, cylindrical and plane. Okay, spherical होता है, एक सिलेंड्रिकल होता है और एक प्लेन होता है। ये इस टाइप से तरंग, जो तरंगाग्र होते हैं यानी कि जो वेव फ्रंट्स होते हैं, इनका पूरा जो शॉर्ट में डिस्क्रिप्शन है हमने हमारे फर्स्ट वीडियो में रखा था।
अब हम यहाँ पे बात करेंगे each point is a source of secondary wavelet of the wave front. Huygens कुछ और भी कहता है कि जो वेव फ्रंट के जो ईच पॉइंट है, वेव फ्रंट का जो प्रत्येक बिंदु है, each point of the wave front is like as is a source of the secondary wavelets. उसके आगे जो बन रही है, जो तरंगाग्र बन रही है, उसके आगे जो वापस वेव, जो आपके पास वेव फ्रंट्स बन रहा है, उस वेव फ्रंट का जो सेकेंडरी वेवलेट्स होता है उसके लिए वो एक सोर्स की तरह व्यवहार करता है, एज सोर्स उसके साथ में ट्रीट करता है। कैसे हम इसको समझते हैं कि यहाँ पे हमने ये जो है एक लाइट सोर्स लिया है, ओके, इस एस सोर्स से गोलीय तरंगाग्र इस तरह निकल रहे हैं, ये क्या हो जाएंगे, इसके लिए स्फेरिकल वेव फ्रंट हो जाएंगे। अब इस स्फेरिकल वेव फ्रंट के, अब ये स्फेरिकल वेव फ्रंट किससे बना है, कुछ पॉइंट से मिलके बना है, और इसका जो ईच पॉइंट है, each point treat as the each point behave और treat as the secondary source of the wavelets. ये वापस क्या करेंगे, इसी के लिए आगे सोर्स बनेंगे। ये वापस क्या बनेंगे, ये तो एक सोर्स है ही है, इनसे तो इनका निर्माण हुआ, इनसे ये कंस्ट्रक्ट हुए, ये बने स्फेरिकल वेव फ्रंट्स, और इनके प्रत्येक बिंदु से एक और वेव फ्रंट बनता है वापस, उसी से वापस क्या बनेगा, वेव फ्रंट्स बनेंगे। वो क्या कर रहा है, इसके लिए लाइट की तरह व्यवहार कर रहा है। ओके, ऐसा कैसा आगे चलेंगे तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है आगे आपके पास में, इसका भी जो प्रत्येक बिंदु है, ईच पॉइंट है, वो क्या कर रहा है, वापस आगे उस सोर्स की तरह व्यवहार कर रहा है, सोर्स की तरह उसका बिहेव हो रहा है। ओके, तो ये यहाँ पे इसका डिफ्रेक्शन होगा, इसी, इसी टाइप से आगे डिफ्रेक्शन होता है। तो ये, ये किसने कहा था, हाइगन्स ने कहा था। हाइगन की जो थ्योरी है वो ये कहती है। इसी क्रम में हम बात करते हैं, in order to calculate the resultant amplitude और intensity of the light at a point due to a wave front, Fresnel's propose a theory. उस थ्योरी को हम फ्रेनल थ्योरी कहते हैं। अब आया हमारा main point, what is the Fresnel theory? Fresnel propose a theory for calcul-, calculate the resultant amplitude और इंटेंसिटी। वो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड और रिजल्टेंट इंटेंसिटी जो उस वेव फ्रंट की है, वेव फ्रंट में जो पॉइंट है उस पे जो लाइट है, उस वेव फ्रंट के कारण due to any point due to wave fronts, उस पॉइंट पे वेव फ्रंट्स के कारण जो इंटेंसिटी या एम्पलीट्यूड है वो क्या होता है, उसको फाइंड करने के लिए यहाँ पे इसने एक कंडीशन दी है, ये थ्योरी दी है। So that wave fronts is divided in the half period zones and half period strip, या इनको हम हाफ पीरियड प्लेट भी कहते हैं। Okay, half period zones, half period strip, या फिर हम इनको जॉन प्लेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं, जॉन प्लेट। हम यहाँ पे इनको period zone, half period zone का मीनिंग क्या हो जाएगा, अर्ध आवर्त जॉन।
जॉन का मीनिंग होता है क्षेत्र, अर्ध आवर्त क्षेत्र में इनको डिवाइड करते हैं, या फिर हम इनको हाफ जॉन प्लेट में या फिर जॉन पट्टी में इसको डिवाइड करते हैं। इनमें हाफ नहीं कहते हैं इसको, इसको हम जॉन प्लेट ही कह देते हैं, जिसको हम कहते हैं, अ, जॉन प्लेट मीन्स हो जाएगा ये जॉन पट्टी। ये क्या हो जाएगा, जॉन पट्टी की फॉर्म में होता है, जिसको हम हिंदी में कहते हैं जॉन पट्टी, जॉन पट्टियाँ कह सकते हैं। ये जॉन पट्टियों की फॉर्म में होता है। इट मीन्स हम इनको क्या करते हैं, वेव फ्रंट को डिवाइड करते हैं हाफ पीरियड जॉन्स में, या फिर हाफ पीरियड जॉन्स में एक तो करेंगे, या फिर हम इसको जॉन पट्टी या जॉन प्लेट्स, जॉन स्ट्रिप में हम क्या करते हैं, इनको डिवाइड करते हैं। ओके, अब ये डिवाइड कहाँ पे होता है, उस पॉइंट के रेस्पेक्ट में होता है। ये उस पॉइंट के रेस्पेक्ट में डिवाइड होता है जिस पॉइंट का, जिस पॉइंट पर हमको इंटेंसिटी या एम्पलीट्यूड फाइंड करना है। The amplitude and intensity of a point depend on the position and the distance from the geometry. ये किस पे डिपेंड करता है, उस ज्योमेट्री की डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। और उस डिस्टेंस को हम क्या कर रहे हैं, उसको हम यहाँ पे देखेंगे, उस जो डिस्टेंस है उसको हम यहाँ पे क्या कंसीडर कर रहे हैं, डिस्टेंस को हम कंसीडर करेंगे in the form of N lambda by two. कैसे कंसीडर करेंगे वो हम आगे देखते हैं। और सेकंड बात ये किस पे और डिपेंड करता है, ऑब्लिक्विटी फैक्टर, जिसको हम कहते हैं, अ, निर्नति गुणांक। ओके, इसको हम निर्नति गुणांक कह देते हैं, ऑब्लिक्विटी फैक्टर हम इसको कह सकते हैं, यानी कि झुकाव हम कह सकते हैं कि ये झुकाव उसके इंक्लिनेशन पे भी क्या करता है, डिपेंड करता है। जो कि इंक्लिनेशन थीटा है ना, थीटा इंक्लिनेशन एंगल ही तो है, थीटा क्या एंगल है वो इसके इंक्लिनेशन को बताता है, तो वन प्लस कॉस थीटा पे भी वो क्या करता है, डिपेंड करता है। ये इसकी कुछ कंडीशंस है और उसको हम यहाँ पे, अ, जो है इस डायग्राम में भी समझ लेते हैं। और ये बेसिकली इसका पार्ट वन वीडियो है जिसमें हम क्या करेंगे, देखो इसका हम जो, अ, जो डिफ्रैक्शन है उसको दो टाइप से समझ सकते हैं। फर्स्ट क्या है, फर्स्ट जो मेथड है वो क्या है कि जॉन हाफ पीरियड जॉन्स, यानी कि अर्ध आवर्त जॉन में हम उसको ब्रेक करते हैं, उसको डिवाइड करते हैं। एंड सेकंड हम आगे बात करेंगे जॉन पट्टियों में। इट मीन्स जो सेकंड हमारा वीडियो होगा, सेकंड जो टॉपिक होगा, उसमें हम बात करेंगे जॉन प्लेट्स के बारे में, यानी कि पीरियड स्ट्रिप्स जो होती है, जॉन स्ट्रिप्स के उसको डिवाइड करेंगे और जॉन स्ट्रिप में डिवाइड करने के बाद में हम उसको क्या करेंगे, उस टाइप से उसका डिफ्रैक्शन का वहाँ पे यूज करेंगे। और यहाँ पे हमारा एम है कि इंटेंसिटी एंड एम्पलीट्यूड फाइंड करना at a point due to wave fronts. उस तरंगाग्र के कारण जो उस बिंदु पे जो इंटेंसिटी, तीव्रता या उसका जो आयाम है वो हमको ज्ञात करना है। अब बेसिकली अगर मैं इंटेंसिटी फाइंड करना चाहता हूँ, I want to find the intensity, so I have to find the amplitude, because amplitude से ही हम इंटेंसिटी फाइंड करते हैं। Intensity is proportional to the amplitude square. Intensity जो होती है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पे डिपेंड करती है, उस पे उसके प्रोपोर्शनल होती है। सो, इस पॉइंट पे मुझे अगर ये जो एक पी पॉइंट है, इस पी पॉइंट पे अगर मुझे यहाँ से इंटेंसिटी फाइंड करनी है उस वेव फ्रंट की, जो सो उस पॉइंट की पॉइंट की इंटेंसिटी फाइंड करनी है वेव फ्रंट के कारण, तो इस वेव फ्रंट को हमने क्या किया, ये जो आप यहाँ पे सर्कल्स देख रहे हैं, इन सर्कल्स में हमने क्या किया, ये है वेव फ्रंट्स। ये सर्कल्स क्या है, वेव फ्रंट है, जो कि स्फेरिकल वेव फ्रंट है। कौन से वेव फ्रंट है, स्फेरिकल वेव फ्रंट है, और इसको हम कहते हैं जॉन्स। क्या कहते हैं, zone period, half period zone में हमने इसको क्या किया, डिवाइड किया है। अब अगर मैं बात करता हूं कि ये इसकी जो डिस्टेंस है यहां से यहां तक की, इसको हम यहाँ से कंसिडर कर लेते हैं। एक बार मैं यहाँ पे इसकी जो डिस्टेंस है वो लिख लेता हूं। ओके, अब ये जो इसकी डिस्टेंस है, ये आप देखें यहाँ पे ये वाली जो डिस्टेंस है इसको हम कुछ कंसिडर करेंगे। ओके, कंसिडर करने के बाद में हम क्या करेंगे, एन लैम्डा बाई टू की फॉर्म में ये जो सारी डिस्टेंसेज है इनको हम लेंगे। एन लैम्डा की फॉर्म में कैसे, जैसे मैं बात करता हूं कि ये हो जाएगा इसका फर्स्ट पीरियड। ओके, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड बनेगा, ओके सॉरी ये फर्स्ट हो जाएगा, ये सेकंड हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, और ये कौन सा हो जाएगा, एनथ हो जाएगा। फर्स्ट सेकंड थर्ड से लेके कहां तक होगा, जितने डिवाइडेशन उसका हो सकता है उतना हम डिवाइडेशन करेंगे। मैं ऐसा लेट करता हूं कि इसको हम एन नंबर ऑफ हाँ जो हाफ पीरियड जोन्स है उनमें हम इसको डिवाइड कर लेते हैं। तो इनकी जो डिस्टेंस है वो मैं यहाँ से कंसिडर कर रहा हूं, ये जो इसके बीच की डिस्टेंस है हम ले रहे हैं यहाँ से बी डिस्टेंस। तो बी डिस्टेंस से क्या होगा कि जब ये ऊपर की तरफ, मतलब इसके ऊपर आगे से आगे बढ़ेंगे, ये इसके लिए है, इसके सेंटर से इसकी डिस्टेंस है। ओके, ये कोसेंट्रिक हो गए, एक ही सेंटर पे होंगे, इसका जो सेंटर होगा इन सारे सर्कल्स का एक ही होगा, और यहाँ पे जो आगे से आगे इनकी जो डिस्टेंस है वो बढ़ती जाएगी। तो जब डिस्टेंस बढ़ती जाएगी तो उसमें हम क्या करेंगे, डिस्टेंस को ऐड करते जाएंगे एन लैम्डा बाई टू की फॉर्म में। तो डिस्टेंस हमारे पास में क्या आ जाएगी, एन लैम्डा बाई टू की फॉर्म में। इट मीन्स फर्स्ट है तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट जैसे जीरो के लिए अगर हम बात करते हैं तो वहां पे इसका जीरो यूज करेंगे, फिर हम उसको बी डिस्टेंस से स्टार्ट करते हैं। तो हमने इसकी जो डिस्टेंस है यहाँ पे तो बी कंसिडर की है। अब अगर मैं बात करता हूं कि ये जो डिस्टेंस है इसकी यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस वो भी हमको कैलकुलेट करनी पड़ेगी। फिर हम यहां से यहां तक की डिस्टेंस जो है उसको भी हम कैलकुलेट करेंगे। फिर यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस इसको भी हम कैलकुलेट करेंगे, और इन सब का यहाँ पे क्या होगा, ये जो डिस्टेंस है इस, इसको हमको फाइंड करना है। इट मीन्स हमको जो रेडियस है वो फाइंड करनी है। रेडियस हम फाइंड करेंगे और ये जो डिस्टेंस है वो हम यहाँ पे लेट कर लेते हैं। स्फेयर ऑफ रेडियस, अब यहाँ पे जो आपके पास में ये जो स्फेयर बन रहे हैं हाफ पीरियड, इनकी जो डिस्टेंस की मैं बात करता हूँ, distance from the P point, that is ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा B plus N lambda by two. Okay, ये क्या हो जाएगा B plus N lambda by two. अब लैम्डा बाई टू क्यों है उसको हम देखते हैं।
क्या होता है कि अगर मैं बात करता हूं कि एक राउंड में, सॉरी, एक जो इसका वेवलेंथ होता है, ये लेंथ वो क्या होती है, लैम्डा। और अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं तो लैम्डा बाई टू, इसका पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड टी, और अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो टी बाई टू हो जाएगा। फिर मैं बात करता हूं कि यहां से यहां तक का एंगल क्या होता है, टू पाई होता है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा। इट मीन्स एक हाफ सर्कल की बात कर रहा हूं, इसलिए हम इसमें इसको कंसिडर कर रहे हैं हाफ पीरियड जोन में। हाफ पीरियड जोन का मतलब क्या हो गया, इसका अर्ध आवर्त क्षेत्र, ये आधा जो क्षेत्र लेना है, हाफ पार्ट लेना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लैम्डा बाई टू हो जाएगा। इट मीन्स हम क्या कर रहे हैं, बी में lambda by two, lambda by two add करते जाएंगे। तो नेक्स्ट के लिए क्या हो जाएगा, इसके लिए हम यहाँ पे इसकी जो डिस्टेंस लिख रहे हैं, मैं यहाँ पे इसको, इसको ओ पॉइंट लेट कर लेता हूं। तो मैं डिस्टेंस की अगर मैं बात करता हूं तो कंसिडर करते हैं यहाँ पे कि जो ओपी डिस्टेंस है उसको हमने बी लेट किया, और जो इसी के सक्सेसिव में आगे जो डिस्टेंस होती जाएगी वो डिस्टेंस क्या हो जाएगी, B plus lambda by two. फिर क्या हो जाएगा, B plus two lambda by two. इसी टाइप से आगे क्या हो जाएगा, B plus three lambda by two. It means आगे से आगे अप टू एन टर्म तक होगा। It means B plus N lambda by two तक ये एक्सप्रेशन जो है वो चलता रहेगा। ओके, हमको क्या करना है, इसकी जो रेडियस है, जो स्फीयर की जो रेडियस है, सर्किल जो है, इनकी रेडियस हमको फाइंड करनी है। जो उस स्फेरिकल वेव फ्रंट से जो सर्किल बन रहे हैं, इन सर्किल की हमको रेडियस फाइंड करनी है। रेडियस फाइंड करने के लिए मैं क्या करता हूं कि यहां पे एक पॉइंट लिख लेता हूं ए, तो हमारे पास में एक ट्रायंगल मिल रहा है, हमको रेडियस फाइंड करनी है तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूं रेडियस। रेडियस को हम कहते हैं त्रिज्या। अगर मुझे यहाँ से ज्ञात करनी है तो वो त्रिज्या क्या हो जाएगी, रेडियस क्या हो जाएगा, जिसको हम ये हाफ पीरियड जोन होता है, जो सर्किल है ना, इनको हम कहते हैं half period zone. Wave front से जो सर्किल बने, स्फीयर वेव फ्रंट से जो बना है, इस ये वेव फ्रंट क्या कहलाता है इसमें, half period zone. H P Z means half period zones, अर्ध आवर्त जोन या फिर अर्ध आवर्त क्षेत्र कह देते हैं। ये होता है हाफ पीरियड जोन। हमने इसमें इसको ब्रेक कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब क्या करना है कि हमको जो रेडियस है वो फाइंड करना है। तो रेडियस फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं कि ये हमारा एक सर्किल है। ओके, अब मैं एक एन वा सर्किल ले रहा हूं। कौन सा सर्किल है ये, एनथ सर्किल है। तो एनथ सर्किल की अगर मैं बात करता हूं तो एनथ सर्किल से जो डिस्टेंस है पी की वो क्या हो जाएगी, B plus N lambda by two, और यहां से हमको इसकी जो रेडियस है वो फाइंड करनी है। तो ये 90 डिग्री एंगल हो जाएगा, ये हो जाएगा इसके लिए आर एन, रेडियस को हमने आर एन कंसीडर कर लिया। ये डिस्टेंस क्या है इसके लिए, बी डिस्टेंस है, पता है हमको, हमने देखा है ऊपर इस डायग्राम में। तो अब हम क्या कर सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके हम यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है आर एन की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। इट मीन्स ये हो जाएगा b plus lambda n lambda by two, b plus n lambda by two whole square is equal to b square plus r n square. So इसका एक्सप्रेशन ओपन करते हैं, ये ए हो जाएगा, ये ओ हो जाएगा, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ from triangle A O P. Okay, हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा b square plus n square lambda square by four plus ये हो जाएगा two n lambda by two. Okay, two से टू कैंसिल हो जाएगा बाद में, बी भी आएगा यहाँ पे साथ में, तो ये हो जाएगा, b two b n lambda by two upon ये हो जाएगा two is equal to b square plus r n square. B square से बी स्क्वायर ये कट हो जाएगा और ये आ जाएगा आपके पास में n square lambda square upon four plus ये हो जाएगा b n lambda is equal to r to the power n. और आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो वो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसका स्क्वायर रूट कर देंगे। अच्छा, एक चीज यहाँ पे ध्यान रखें, लैम्डा जो है वो क्या है, बहुत छोटा है। क्यों छोटा है? क्योंकि जो लाइट, लैम्डा क्या है, वेवलेंथ है। लाइट की वेवलेंथ क्या होगी, यहाँ पे हम पॉइंट सोर्स ले रहे हैं ना, इसलिए वेवलेंथ क्या होगी, बहुत कम होगी। अब पॉइंट सोर्स से ले रहे हैं तो वेवलेंथ और ऑलरेडी कम है वेवलेंथ, और हम उसका स्क्वायर कर रहे हैं यानी कि उसको उसी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो क्या होगी, वो नेग्लिजिबल हो जाएगी। लैम्डा जो यहाँ पे ली जाती है वो ध्यान रखें, lambda is equal to ten raise to power minus six ली जाती है, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, ten raise to power minus twelve, तो, तो इससे बहुत ज्यादा छोटा हो जाएगा। इट मीन्स हम इसको क्या करेंगे, नेग्लेक्ट करेंगे, ये नेग्लिजिबल है, नेग्लेक्ट हम इसको करेंगे तो ये वाला पूरा टर्म क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा b n lambda is equal to r n square. Okay, r n square है यहाँ पे, तो ये जाएगा आर एन स्क्वायर। तो आर एन की वैल्यू यानी कि इसकी जो रेडियस है वो क्या आ जाएगी, root of b n lambda. हमने इसकी रेडियस फाइंड कर ली। रेडियस फाइंड करने के बाद में हम क्या फाइंड करेंगे, इसका एरिया फाइंड करेंगे, बिकॉज हमको एम्पलीट्यूड फाइंड करना है। एम्पलीट्यूड कैसे फाइंड करना है, पहले हम इसका एक बार एरिया फाइंड कर लेते हैं, एरिया फाइंड करने के बाद में हम इसका एम्पलीट्यूड फाइंड करेंगे। तो एरिया क्या हो जाएगा, अब मैं बात करता हूं एरिया क्या होगा वो आप यहाँ पे देखना। एरिया बेसिकली जो दो सर्किल्स है उनके बीच वाला होगा। तो एरिया की मैं अगर बात करता हूं तो एरिया क्या हो जाएगा कि ये एक सर्किल है, ओके, ये एक सर्किल है, इसके ऊपर ये एक और सर्किल है, तो इनके बीच वाला ये वाला जो एरिया है इसको क्या करना पड़ेगा आपका, ये एरिया आपको फाइंड करना है, तभी आप इसमें से एम्पलीट्यूड फाइंड कर सकते हैं। तो आप इसका एरिया फाइंड करेंगे तो मैं बात करता हूं कि इस वाले सर्किल के लिए, अच्छा इसको थोड़ा एक बार अच्छा बना लेते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसको अलग-अलग कलर से मैं यहाँ पे डिनोट करता हूँ। ओके, अब मैं इसको अलग-अलग कलर से अगर डिनोट करूं तो ये आ जाएगा आपके पास में, इसका एरिया हम फाइंड कर रहे हैं, तो एरिया हम इसको निकाल रहे हैं, क्षेत्रफल हम इसको निकालेंगे, तो यहां से एक सर्किल आपके पास में इस टाइप से हो जाएगा एंड दूसरा सर्किल आपके पास में ये हो जाएगा। ओके, अब इन सर्किल की मैं अगर बात करता हूं कि इसकी रेडियस जो है वो क्या हो जाएगी, आर एन माइनस वन होगी। क्यों होगी? क्योंकि इसकी रेडियस जो है उसको मैं आर एन लेट कर रहा हूं, तो उससे एक कम होगी ना। ये एनथवा सर्किल है, इट मीन्स ये कौन सा सर्किल है, एनथवा सर्किल है, तो ये एन माइनस वन वा सर्किल होगा, यही तो बात है ना। तो यहां से हमको क्या करना है कि इसका जो एरिया है बीच वाला, ये वाला जो एरिया अगर आप देख सकते हैं, तो ये वाला एरिया हमको फाइंड करना है। तो इस वाले एरिया में फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर वाले एरिया में से नीचे वाले एरिया को लेस करेंगे। इट मीन्स एनथ वाला जो सर्किल है उसका एरिया में से एन माइनस वन वाले सर्किल के एरिया को लेस करेंगे तो हमको रिजल्टेंट एरिया मिल जाएगा। रिजल्टेंट एरिया क्या हो जाएगा हमारे पास में, रिजल्टेंट एरिया होगा ए एन, इसको मैं ए एन कंसिडर कर लेता हूं। A N is equal to क्या हो जाएगा, पाई आर एन स्क्वायर, यानी कि जो एन वा है उसके लिए, तो ये जाएगा pi R N square minus क्या हो जाएगा, pi R N minus one whole square. Okay, pi R N minus one वाला का स्क्वायर। इस पूरे वाले बड़े जो सर्किल है इसका एरिया फाइंड करना, छोटे वाले सर्किल का एरिया फाइंड करना, बड़े वाले में से उसको लेस कर देना। तो पाई यहाँ से कॉमन आ रहा है तो पाई को कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा R N square minus R N minus one square. Okay, फिर क्या करना है यहाँ पे आपके पास में, इनकी जो वैल्यू जो रेडियस है हमने फाइंड की ना, एन बी स्क्वायर, रेडियस क्या होती है मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, R N is equal to root of N B lambda, ये हमने ऊपर लिखा है, यहाँ पे हमने वैल्यू जो है इसकी फाइंड की है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, A N is equal to pi. मैं आर के लिए फाइंड कर, एन, एन जो सर्किल है उसके लिए फाइंड करूंगा तो क्या होगा, एन ही तो आएगा ना, तो ये हो जाएगा बी एन लैम्डा। बट मैं अगर एन माइनस वन के लिए फाइंड करता हूं तो ये क्या हो जाएगा, N minus one B lambda. अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा pi B N lambda minus N B lambda plus ये हो जाएगा बी लैम्डा। तो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। इट मीन्स हमारे पास में एरिया आएगा पाई बी लैम्डा। ये क्या होता है, एरिया जो होता है वो कांस्टेंट होता है। सभी जो आपके पास में जो वेवलेट्स, सॉरी ये जो इसका डिवीजन हो रहा है, जोन्स हो रहा है, सभी जोन्स के बीच का जो एरिया है, ये एरिया जो होता है, ये एरिया जो होता है वो क्या होता है, इक्वल होता है, इट मीन कांस्टेंट होता है। तो ये एरिया हमने फाइंड किया, आप देख सकते हैं कांस्टेंट कैसे, लैम्डा कांस्टेंट है, लैम्डा जिस वेवलेंथ का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो तो वो भी कांस्टेंट है। फिर बी जो है वो डिस्टेंस है सेंटर से पी के बीच की, between centre, distance between centre to P that is also constant. तो ये पूरा टर्म क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, और पाई तो कांस्टेंट है ही। इसके लिए हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, this is the constant term, ये एक नियत राशि है। अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि let M one, M two, M three that is amplitude of light, ये लाइट के एम्पलीट्यूड है from first zone, second zone and third zone से लेके एन जोन तक। तो हम क्या कंसीडर कर रहे हैं उसको आप यहाँ पे देखें। कंसीडर क्या किया हमने, let us consider M one, M two, M three up to M N are the amplitude of light.
along zones first, second, third up to nth zone. M1, M2, M3, Mn जो क्या है लाइट के एम्पलीट्यूड हैं, किसके अलोंग, उस वाले जो हमारे पास में जो जॉन्स है जिनको हमने जॉन में डिवाइड किया है, फर्स्ट जॉन सेकंड जॉन से लेकर एन जॉन तक, जिनका हमने अभी एरिया फाइंड किया है, बिटवीन जो एरिया होता है वो कांस्टेंट होता है, और उसकी जो रेडियस हमने फाइंड किया है root of N B lambda, वो क्या है, वो उसके लिए एम्पलीट्यूड है M one M two. Okay, वो जॉन्स है उनके लिए एम्पलीट्यूड है ये। बट एक चीज ध्यान रखें यहाँ पे, M one is greater than M two is greater than M three greater than M N. तो एम एन जो होगा वो बहुत छोटा हो जाएगा, क्योंकि एम्पलीट्यूड क्या होगा, ज्यों ज्यों जोन्स बढ़ेंगे रेडियस बढ़ेगी, रेडियस बढ़ने से क्या होगा, इनके जो एम्पलीट्यूड्स हैं वो कम होते जाएँगे। ये इनकी कंडीशन है, आप ध्यान रखें कि जो लास्ट एम्पलीट्यूड होगा, लास्ट वाले जो जोन से जो लाइट निकलेगी, यानी कि उसका जहाँ पे लास्ट वाले जोन के कारण due to last zone the amplitude of light that is so much small, उसकी वैल्यू जो होगी वो नेग्लिजिबल होगी, बहुत ज्यादा छोटी होगी। और एक और कंडीशन होगी इसमें कि ये किसमें है, यहाँ पे एपी की फॉर्म में होंगे। एपी की फॉर्म में कैसे, अगर मैं बात करता हूँ कि एपी में क्या होता है कि अगर तीन टर्म होती है एबीसी, तो बी किसके इक्वल होता है, A plus C by two के इक्वल होता है। एपी की फॉर्म में है कि बीच वाला जो टर्म है इनके बीच वाला, उसका जो वैल्यू है वो उन, उनके आगे पीछे जो वैल्यूज है उनकी कंडीशन के इक्वल होता है। This is the condition for AP. तो यहाँ पे कंडीशन क्या हो जाएगी कि M two is equal to M one plus M three by two. It means M four is equal to M three plus M five by two. ये कंडीशन हो जाएगी ना कि भाई टू फोर सिक्स ऐसे चलता जाएगा, तो ये इसके लिए कंडीशन होगी, आप यहाँ पे ध्यान रखना, क्योंकि ये कंडीशन आगे यूज होगी और ये बेसिकली एक एपी की फॉर्म में हम कह सकते हैं कि इसकी कंडीशन है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से जो हमारा रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड है वो फाइंड करते हैं। रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड फाइंड कैसे करेंगे, उसका आपको यहाँ पे एक सिस्टम पता होना चाहिए, उस सिस्टम को हम यहाँ पे लिखते हैं, एक लॉ पता होना चाहिए, वो क्या है वो समझाते हैं हम आपको। तो मैं यहाँ पे कंसिडर, अ, फाइंड कर रहा हूँ रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड। रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड अगर आपको फाइंड करना है तो क्या करना पड़ेगा, इसको मैं ए कंसीडर कर लेता हूं, कैपिटल ए। मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एम वन को लिखूंगा प्लस में और एम टू को लिखूंगा माइनस में, बिकॉज यहां पे क्या होगा, आप देखें कि जो वेव जो यहां से अगर आप देखते हैं, इसको आप अगर समझना चाहे तो अच्छे से समझना कि ये जो जॉन्स हैं, फर्स्ट जॉन से जो लाइट निकल रही है उसके लिए जो एम्पलीट्यूड होगा वो कैसा होगा, इस टाइप से होगा।
फिर सेकंड जोन के लिए वो क्या हो जाएगा, एम्पलीट्यूड नेगेटिव होगा। फिर वापस थर्ड जोन के लिए क्या होगा, पॉजिटिव होगा। फोर, फोर्थ के लिए क्या होगा, नेगेटिव होगा। ये कंसेप्ट चलता है क्योंकि एम्पलीट्यूड क्या होता है सुपरपोजिशन का, नहीं सॉरी, जो, अ, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड होता है वो सब क्या होता है, जो भी सुपरपोजिशन से जो एम्पलीट्यूड बने हैं यहाँ पे, जो भी जो एम्पलीट्यूड है उन सबका एडिशन। बट यहाँ पे एम वन जो है वो किसमें है, पॉजिटिव है, एम टू जो है वो नेगेटिव एम्पलीट्यूड ही है। हम तो यहाँ पे इसका एड एडिशन ही कर रहे हैं रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड में, बट यहाँ पे इसका जो वैल्यू है वो क्या है, नेगेटिव ही है। तो हम यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या करेंगे, नेगेटिव रखेंगे। फिर वापस क्या हो जाएगा, एम थ्री हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा, माइनस एम फोर हो जाएगा। इसी टाइप से चलता रहेगा और लास्ट में हमको नहीं पता एम एन जो है वो प्लस होगा या माइनस होगा, वो इसके ऑर्डर पे डिपेंड करता है कि वो इवन है या ऑड है। ओके, अगर, अ, वो ऑड होगा तो क्या होगा, लास्ट वाला टर्म प्लस होगा, इवन होगा तो लास्ट वाला टर्म माइनस हो जाएगा। तो ये कंडीशन वहां पे चलती है। तो हमको क्या करना है कि यहाँ पे रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड फाइंड करना है, तो इन सब का वैल्यूज जो है वो यहाँ पे पुट करना है। वैल्यूज पुट करने के बाद में हम एक कंडीशन जो है उसका हम यूज करेंगे, जो कंडीशन हमने यहाँ पे ये लिखी है, इन कंडीशंस का यूज करेंगे। बट कैसे करेंगे आप ध्यान से देखें। इन कंडीशन का यूज करने के लिए मैं क्या करता हूं कि ये जो एम्पलीट्यूड है इसको मैं इस फॉर्म में लिखता हूं, एक फॉर्म बनानी पड़ेगी कि मैं एम वन को ब्रेक कर रहा हूं, M one by two plus M one by two minus M two. M two को हम उसी टाइप से रखेंगे, प्लस क्या हो जाएगा, एम थ्री को मैं ब्रेक कर रहा हूं, M three by two plus M three by two और माइनस एम फोर को हम उसी टाइप से रखेंगे, अप टू एम एन तक ये चलता जाएगा ऐसे। फिर क्या होगा कि हम यहाँ पे जो है A is equal to M one by two और यहां से हम क्या कर रहे हैं, इन तीनों को एक साथ में लिखेंगे। ओके, फिर इसके साथ में आगे वाले उन तीनों को एक साथ में लिखेंगे। तो मैं क्या करता हूं, इसको लिख रहा हूं M one by two minus M two plus ये हो जाएगा M two, uh, sorry, M three by two. Similarly ये हो जाएगा M three by two. Okay, similarly आगे क्या हो जाएगा, यहां से हम एम थ्री बाई टू को रखेंगे अंदर, फिर क्या आ जाएगा, माइनस एम फोर आ जाएगा, प्लस क्या आएगा, एम फाइव बाई टू आएगा, प्लस यहां पे आएगा M five by two minus M six plus हो जाएगा एम सेवन बाई टू, और ये ऑर्डर जो है वो एन टर्म तक चलता जाएगा। तो हमने यहाँ पे कंडीशन क्या बताई आपको, एपी वाली कंडीशन, कि दो जो यहाँ पे ये जो नंबर है इनका एवरेज जो हम कह सकते हैं वो किसके इक्वल होगा, इस बीच वाली टर्म के इक्वल होगा, मिड टर्म जो है उसके इक्वल होगा। तो हम क्या करते हैं कि इसको और इसको अगर ऐड करते हैं तो क्या मिलता है, M one plus M three by two. तो ये M one plus M three by two वाली कंडीशन यहाँ पे अप्लाई हो रही है, तो ये हो जाएगा M one by two, it means M one plus M three by two minus ये क्या हो जाएगा, एम टू हो जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, M three plus M five by two माइनस ये क्या हो जाएगा, एम फोर हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे हो जाएगा M five plus M seven by two minus ये हो जाएगा एम सिक्स, और ये एन टर्म तक चलता जाएगा। जितने आप उसमें टर्म ले रहे हैं, जितने उसमें आप उसको जोन्स में ब्रेक कर रहे हैं, उतने जोन्स तक वो चलता जाएगा। तो यहाँ से इसका मीनिंग क्या होता है, ये भी एम टू के इक्वल होता है, किसके इक्वल होता है, एम टू के इक्वल हो जाएगा, ये एम फोर के इक्वल होगा, ये एम सिक्स के इक्वल होगा। इट मीन्स ये सारे टर्म्स जो है वो क्या हो रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं। तो आपके पास में क्या बचेगा, only and only M one by two बचेगा। इट मीन्स यहाँ से आपके पास में जो कंडीशन आ रही है, एक तो चलो यहाँ से अगर हम बात करते हैं एम एन की भी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, चलो एम एन बाई टू भी अगर मान लेते हैं प्लस में आ गया, ऐसा हम कंसिडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम एन बाई टू को भी मैं लिखूँगा, बट हम इसको नेग्लेक्ट करेंगे, इसको हम यहाँ पे नेग्लेक्ट करेंगे, इसको हम साथ में नहीं लिखेंगे। तो आपके पास में ए जो है, एम्पलीट्यूड जो है वो only, only and only M one पे डिपेंड कर रहा है। एम वन, एम वन क्या है, जो फर्स्ट आपका जॉन है, उस फर्स्ट जॉन का जो एम्पलीट्यूड है वो उस एम्पलीट्यूड पे रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड डिपेंड करेगा। इसका रीजन क्या है कि बाकी जो भी सारे एम्पलीट्यूड है वो क्या हो रहे हैं, एक दूसरे से उनका जो, अ, कह सकते हैं प्रभाव जो है वो क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है, वो एक दूसरे से कैंसिलेशन हो जा रहा है। रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड फाइंड करते हैं, एक बार प्लस एक बार माइनस। सो इससे क्या, इससे कंक्लूजन ये निकलता है कि जो क्रमागत जो जोन्स है, क्रमागत जॉन जो होते हैं उनसे क्या होता है, क्रमागत जॉन जो होते हैं वो नेगेटिव होते हैं, इट मींस प्लस और माइनस होते हैं। और जो अल्टरनेट जॉन होते हैं, जैसे वन थ्री फाइव अल्टरनेट हैं, वो कैसे होते हैं, पॉजिटिव होते हैं या फिर वो सेम साइन के होते हैं। वो किसके होते हैं, अल्टरनेट सेम साइन के होते हैं। और जो सक्सेसिव जो होते हैं, क्रमागत जो होते हैं, वो अपोजिट साइड के होते हैं। जैसे मैं बात करता हूं कि फर्स्ट सेकंड थर्ड, फर्स्ट क्या होगा, प्लस होगा, सेकंड एम्पलीट्यूड उसका माइनस होगा, फिर वापस क्या हो जाएगा, प्लस होगा। तो ये प्लस माइनस चलता जाता है। बट अगर मैं बात करता हूं वन थ्री फाइव तो क्या आ रहा है, सारे प्लस आ रहे हैं। या फिर मैं two six, uh, sorry, sorry, two four six की बात करता हूं तो सारे क्या होंगे, माइनस हो गए ना। तो हम कह सकते हैं it means we can say that the successive order, in the successive order the amplitude will be alternate, plus and minus. In the alternate order amplitude, uh, amp-, the sign of amplitude will be equal, it means will be same, it will be plus और माइनस, वो या तो नेगेटिव होगा या फिर सारा पॉजिटिव होगा। तो अब हमको अगर इंटेंसिटी फाइंड करनी है तो इंटेंसिटी किस पे, मैंने कहा था आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो इंटेंसिटी होती है, इंटेंसिटी किस पे डिपेंड करती है, एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करती है। It means intensity of that point due to wave fronts, जो वेव फ्रंट्स है उनके कारण जो उस पॉइंट पे लाइट की इंटेंसिटी होगी, that is I is equal to, चलो आई जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है ए के, ए स्क्वायर, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के इक्वल होता है। तो I is equal to K A square हो जाएगा, ए की वैल्यू हमारे पास में है तो ये हो जाएगा I is equal to K M one square by four के इक्वल होगा। This is the intensity of that point due to wave fronts. तो इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे, this is the intensity This is the intensity at that point जहां पे हमको फाइंड करनी है ड्यू टू वेव फ्रंट। जो वेव फ्रंट्स हैं, तरंगाग्र है, उनके कारण जो इंटेंसिटी आ रही है वो ये आएगी आपके पास में इंटेंसिटी, उसका फॉर्मूला हमने यहाँ पे डिराइव किया। आई होप आपको ये जो पूरा डेरिवेशन है वो समझ में आया होगा। So thanks for watching this video, keep watching MS Maths and subscribe the channel MS Maths.